Hello students, welcome back my YouTube channel Smart Education Topics. आज का टॉपिक है लिमिटेशंस ऑफ अकाउंटिंग। पहले एडवांटेजेस ऑफ अकाउंटिंग किया था हमने, अब हम करेंगे लिमिटेशंस, इसकी कितनी सीमाएं हैं, लेखांकन की सीमाएं। नंबर फर्स्ट करते हैं start. Based on accounting concept and conventions, लेखांकन की अवधारणाओं तथा परंपराओं पर आधारित है कि जो लेखांकन है वो अवधारणाओं और परंपराओं पर आधारित है। जैसा कि स्थायी संपत्तियों को स्थिति विवरण में ऐतिहासिक हिस्टोरिकल कॉस्ट के अनुसार दिखाया जाता है। इसका अर्थ है कि स्थायी संपत्तियों को लागत मूल्य पर दिखाया जाता है, ना कि उसके बाजार के मूल्यों पर। Next second is incomplete information, क्या कहते हैं, अपूर्ण सूचना। लेखांकन विवरण केवल अपूर्ण सूचनाएं प्रदर्शित करते हैं, क्योंकि व्यवसाय की वास्तविक लाभ हानि तो तभी हमें पता चलती है जब हमारा जो बिजनेस है वो बंद कर दिया जाए। नेक्स्ट थर्ड नंबर इज क्या है, omission of quality quality information, गुणात्मक सूचनाओं का अभाव। uh, प्रबंध में परिवर्तन, व्यवसाय की प्रसिद्धि और प्रबंध के श्रमिकों के मधुर संबंध, फर्म की नए उत्पादों को विकसित करने की क्षमता होगी, जैसे प्रबंध की कुशलता होगी, फर्म के ग्राहकों की संतुष्टि आदि ऐसे जो उनसे तथ्य हैं, ठीक है, जिनका फर्म की लाभप्रदता पर अति महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है, ठीक है। परंतु इन सबको छोड़ दिया जाए तो ये गुणात्मक प्रकृति के हो सकते हैं। Number fourth is based on a historical cost, ऐतिहासिक लागतों पर आधारित। जैसे कि लेखों के ऐतिहासिक लागतों के आधार पर तैयार किए जाते हैं, जैसे कि वित्तीय विवरण के द्वारा दिए गए आंकड़े हैं जो मूल्य स्तर के परिवर्तनों के अभाव में प्रदर्शित नहीं करते उन, जैसा कि कोई बिल्डिंग होगी, फर्नीचर होगी, ऐसी संपत्तियों के मूल्य क्या है, मूल्यांकित किए जाते हैं। इन परंपराओं का यह प्रभाव होता है कि ये स्थिति विवरण में दिखाए गए संपत्तियों के मूल्य की व्यवसाय की सही वित्तीय स्थिति का अनुमान लगाने में सहायक नहीं होते। Number fifth is effective by a widow window dressing, झूठे दिखावों से प्रभावित। झूठे दिखावों का मतलब है यहाँ पर हेराफेरी करना, जिससे कि वित्तीय विवरण की वास्तविक स्थिति की अपेक्षा अधिक अनुकूल स्थिति प्रदर्शित कर सके, ठीक है। जैसे एक साल के अंत में किए गए परचेज का लेखा ना किया जाना, उनके जो क्लोजिंग स्टॉक हैं उनका अधिकतम मूल्यांकन कर लिया जाए, जैसे ज्यादा कर लिया जाए क्लोजिंग स्टॉक को, इस प्रकार के जो वित्तीय विवरण हैं, ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं हमारी, ठीक है, उनको क्या करें, उनके आधार पर सही निर्णय नहीं लिए जा सकते। तो ये थी हमारी लिमिटेशंस ऑफ अकाउंट्स। अगर आपको अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.